अगर आप crude oil में short term trading करते हो और नहीं जानते कहाँ पर buying करें कहाँ पर selling करें और क्या stop loss होना चाहिए और क्या target रहेगा तो इस वीडियो को last तक जरूर देखे नमस्कार दोस्तों मैं आनिल आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल टेकनिकल ट्रेडिंग में बहुत स्वागत करता हूँ आज तारीक है फोर मा दो शून्य दो तीन टाइम हो रहा है शाम के पांच बच के दस मिनट और आज दिन है सैटेडे Friends हमने लास्ट वीडियो में बात की थी Crude Oil की जिसका Target Achieve हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी Friends आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो Friends वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप से एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आप इस चैनल पे First time विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे Friends इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते है इसकी मार्केट अकसर रिस्पेक्ट करता है तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखे ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके Friends आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे क्योंकि आधाधूरा ज्यान बहुत डेंजर्स हो सकता है आज बात करेंगे Crude Oil की जिसका कॉन्ट्रेक्ट है माच्चे का Crude Oil जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग 6,505 रुपीज के आसपास और इसका लेटस्ट हाई पोस्ट हुआ है 7,676 रुपीज और इसका लेटस्ट लोग पोस्ट हुआ है 5,850 रुपीज Fundamental व्यू की बात की जाए तो बरती हुई ब्याजदरे और चायना की और से दिमान जियो पॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चड़ाव इन सारी बातों का असर प्रूड ओयल के उपर देखने को मिल सकता है इंपोटेंट स्पोर्ट की बात की जाए तो स्पोर्ट यानि ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस उपर की तरफ जा सकता है पहला स्पोर्ट 6,389 रुपे दूसरा स्पोर्ट 6,165 रुपे और तीसरा स्पोर्ट 6,014 रुपीज के आसपास दिखाई दे रहा है अगर प्राइस इंपोर्ट को तोड़के निचे की तरफ ब्रेक आउट देता है और सस्टेन रहता है तो बजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही स्पोर्ट बाद में रेजिस्टेन्स का काम करेंगे इंपोर्टेन्ट रेजिस्टेन्स की बात की जाए तो रेजिस्टेन्स यानि ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस निचे की तरफ आ सकता है पहला रेजिस्टेंस 6,652 रुपे दूसरा रेजिस्टेंस 6,747 रुपे और तीसरा रेजिस्टेंस 6,916 रुपीज के आसपास दिखाई दे रहा है अगर price in resistance को तोड़ के उपर की तरफ breakout देता है और sustain रहता है तो बजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही resistance बाद में sport का काम करेंगे मन्थली चार्ट पे train की बात की जाए तो तो करना क्या चाहिए आईए देखते है इससे पहले फ्रेंज आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज subscribe जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना फ्रेंज जो बाय है उनके लिए सलाह रहेगी बाय ओन डिप्स की स्ट्रेटजी अपनाए फिलहल बाजार अभी positive दिखाए दे रहा है करन्ट प्राइस पर बाय साइड का risk reward ratio देखे तो risk 126 रुपे और reward 147 रुपे के हिसाब से risk reward ratio दिखाए दे रहा है अगर आप bind करना चाहते है तो bind level जो है current price 6,505 रुपे से 126 रुपे निचे यानी 6,379 रुपीज के आसपास bind करे तारगेट रहेगा 6,652 रुपीज अगर ये target अचीव होता है तो second target रहेगा 6,747 रुपीज और इसके लिए stop loss रहेगा 6,363 रुपे और friends stop loss जरूर लगाए बिना stop loss की trade करना बहुत dangers हो सकता है अगर आपने top level पे already buy किया है तो आपकी total quantity में से 30% quantity 6,379 रुपीज के आसपास average करे अगर बजार इससे भी निचे चला जाता है तो आप 6,165 रुपे के आसपास 30% quantity average करे Friends averaging करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है और अभी major trend negative दिखाए दे रहा है इस बात का ध्यान जरूर रखे जो सेलहे उनके लिए सलाह रहेगी ट्रेडिंग अवोइड की strategy अपनाए फिलहाल बजार अभी positive दिखाए दे रहा है current price per sale side का risk reward ratio देखे तो risk 147 रुपे का दिख रहा है और reward 126 के हिसाब से risk reward ratio दिखाए दे रहा है अगर आप सेलिंग करना चाहते है तो सेलिंग लेवल जो है current price 6,505 रुपे से 147 रुपे उपर यानी 6,652 रुपीज के आसपास सेलिंग करे target रहेगा 6,379 रुपीज अगर ये target अचीव होता है तो second target रहेगा 6,165 रुपीज और इसके लिए stop loss रहेगा 6,679 रुपे और friends stop loss जरूर लगाए बिन stop loss की trade करना बहुत dangers हो सकता है अगर आपने lower level पे already sale किया है तो आपकी total quantity में से 30% quantity 6,652 रुपीज के आसपास average करे अगर बजार इससे भी उपर चला जाता है तो आप 6,747 रुपे के आसपास 30% quantity average करे जैसे की हमने पहले भी बताया averaging करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है और अभी major trend negative दिखाए दे रहा है इस बात का ध्यान जरूर रखे overall trend positive रहेगा buy on dips करके चले लेकिन streak stop loss के साथ आने वाले दिनों में buy side target 6,652 रुपे और 6,747 रुपे और 6,916 रुपीस के आसपास देखने को मिलेंगे friends अगर आप इन levels पर trade करना चाहते हो तो आपके financial expert की राय जरूर ले ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस financial market में सही गलत की समझ जरूर रखे और आपके profit and loss की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना money management और risk reward ratio अच्छे से maintain करे अपनी trading में back testing या paper trading जरूर करे उसके बाद ही trading करे अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो comment box में जरूर लिखे और आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe और like जरूर करे साथ में घंटी के bell icon को all पे set करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की latest update आपको लगातार मिलती रहे धन्यवाद